नमस्कार दोश्तों, हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वागत है सुबे खाली फिट अपने घर पर इसको बना कर पिलो नस नस की ब्लोकेज और गैस को ये बाहर निकाल देगा आपके सरीर में खून की कमी दूर होगी और कैलसियम की कमी भी आपके दूर होगी जिससे की आपको जोडों के दर्द, घुटनों के दर्द की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा आपकी हडियं वजर के समान मसबूत हो जाएंगी दोस्तों, आपका मोटापा मक्खन की तरह पिंगला दे गई कॉलोस्टूल को दूर करेगा, बुरा कॉलोस्टूल आपसे दूर रहेगा डाइबटीज आपकी कंट्रोल में बनी दहेगी आप पेट की रोगों से बचे रहेंगी कबज गैस और एस्टिटी की समस्या आपको नहीं होगी पेट की गर्मी सांत हो जाएगी यदि पेट की गर्मी के कंट आपको तलवों में जलन की समस्या है तो आपकी वो भी दूर हो जाएगी आपकी आँखों की रोशनी को बढ़ाने में भी ये नुस्खा बेहद अधिक कार करे हैं यूरीनी इनफेक्शन को दूर करता है ऐसा है ये चमतकारी नुस्खा और दोस्तो आप इस नुस्खे को अपने घर पर ही बनासकते हैं और इस नुस्खे को बनाने के लिए जो भी जरूरी समान चाही वह आपको अपने घर पर ही मिल जाएगा तो चलिए दोस्तो टाइम वेस्ट न करते हुए आपको बताते हैं इस नुस्खे के बारे में, जिसका प्रियोग करके आप अपने सरीर को निरोगी बनासकते हैं, आपने चहरे पर नया गलो लासकते हैं, क्योंकि हमारे चहरे पर जुरिया आने का सबसे बड़ा और मुख्य कान होता है खून की गंदगी, ये खून की कमी को भी दूर करेगा, खून की गंदगी को भी साफ करेगा, खून को पतला करेगा, जिससे आपके चहरे पर नया गलो आएगा, आपका चहरा खिल जाएगा, और दूसरा आप कोलोस्टोल की समस्या से बच रहेंगे, आपके हाई बीपी को नॉर्मल करने का काम करेगा, आपने लेना है एक मुठी पूदीना जैसे कि ये मैंने लिया दोस्तों पूदीना हमारे सरीर को ठंदक देने का काम करता है और पेट के रोगों के लिए तो एक काल की त्रहें काम करता है यूरिन इंफेक्शन को दूर करता है और हमारे सरीर को बहुत सारी बीमारियों से बच नहीं हैं दोस्तो आपने एक नीमू दोस्तो नीमू हमारे सरीर के लिए बहुत अधिक फाइदेमन है चाहे हमारे सरीर के टोक्सिंस को हमारे सरीर से बाहर निकालना हो हमारे सरीर में विटामिन C को अधिक करना हो जिससे कि हम बहुत सारी बीमारियों से बच रहे हैं दोस्तो ह हमें यदि पेट की गर्मी का समधान करना है, तो हमें इस निम्बू का सेवन जरूर करना चाहिए. दोस्तो आपने लेना है एक निम्बू, और इस निम्बू को भी आपने धोकर साफ कर लेना है, जैसे कि ये मैं कर रहा हूँ. अब जो अगली सामगरी आई, दोस्तो वह लेना है आपने एक इंच अद्रख, और दोस्तो अद्रख की यदि मैं बात करूँ, यदि आप अद्रख का सेवन सही तरीके से करते हैं, तो दोस्तो अद्रख आपके सरीर की 100 से अधिक बीमारियों का काल है, 100 से अधिक बीमारियों को ठीक करतेगा, और दोस्तो ये नुस्खा, जिस नुस्खे को हम आपको बना कर दिखाएंगे, ये नुस्खा भी आपके सरीर की बहतर बीमारियों के लिए एक रामबन ओश्दी की तरह काम करता है, बहतर बीमारियों को जड़ से खतम करता है ये नुस्खा, दोस्तो आपने लेना है एक के लिए कर सकते हैं दोस्तों ये तीन सामगरी आपने लेनी है अब आपने क्या करना है पुदीनों को काट लेना है बारीक आपने नीमो को भी टुकड में काट लेना है और अधर को भी टुकड में काट लेना है अब दोस्तों आपने क्या करना है एक गिलास पानी लेना है और बढ़ाने का काम करते हैं। दोस्तों ये लिनी है सुफ आपने एक चम बचूशू अब दोस्तों आपने इन सभी समगरी को अच्छी तरहेंसे इस गिलास में मिक्स कर देना है जैसे कि ये में कर रहा हूँ अब आपने इस पूरे गिलास को ऐसे ही इस पानी के साथ रात भर के लिए ढख कर रख देना है जैसे कि यह मैंने ढकर रखती है, आपने भी ऐसे ही रख देना है, अब दोस्तों सुवे खाली पे आपने क्या करना है, जो इस गिलास के अंदर जो हमने समान डाला था, पुदीना डाला था, नेम्बू डाला था, सौफ डाली थी दोस्तों, अदरक डाला था, उसका आरकिस में आ जाएगा अब आपने उस समान को इससे बाहर निकाल देना है और इसको चान कर इसका सेवन कर लेना है दोस्तो अब बीना चाने भी थोड़ी सी आने की अगर सौफ गरेस में राजाए थोड़ी सा पुदीन डाल कर भी इसका सेवन कर सकते हैं इसका टेस्ट भी मस्त आए और आपके शरीर की अंदर से पूरी सफाई कर देगा है, टॉक्सिंस को बाहर निकाल देगा, आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम करेगा, इसका सेवन करना है दोस्तों आपने सुबह खाली बेट, अब आप कहेंगी कि यह जो मेरा मटीरियल बचा इसका मैं क्या करूँ? दोस्तों आपने क्या करना है? आपने इसी मटीरियल को दोबारा से एक live कर रखा रहनी देना है, आपने जो यह सूबे पानी लेता, अब इसमें नीमू को भी उसी पानी के साथ ए गिलास पानी के साथ डिबाखकर रख दिजया, आप श्याम के लिए. य आपने ऐसे ही ये नुस्खा 5-6 बजे के आसपास लेना है। दोस्तों आप एक दिन में दो बार इस नुस्खे का सेवन कीजी और आपको चमतकारी रिजल्ट दिखाए देंगे। आपके सरीर के टोकसिंस दूर हो जाएंगे और आपके बीमारियों में भी आपको फरक दिखाए देगा। आपके सरीर को निरोगी बनाने का काम करेगा। दोस्तों यदि आप कुछ दिन लगातार इस नुस्खे का सेवन करेंगी तो आपको चमतकारी रिजल्ट दिखाए देंगे। दोस्तों देख किसे बात की है आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रियोग करें। और अपने सरीर की इम्यून पावर को बढ़ाए, रोगों से लड़ने की सक्ति को बढ़ाए और अपने सरीर को निरोगी बनाएं। दोस्तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजी ताकि आप हमारे चैनल पर आने वाले वीडियों को देख से रहें जिससे कि आप अपने घर पर ही नुस्खा बनाकर बीमारियों का इलाज कर सकें धन्यवाद दोस्तो